वेल, आज आने एनएचपीसी का एग्जाम ओवर हो गया, तो इसमें मैं ये नहीं बोलूँगा कि हाँ पेपर कैसा गया, एनालिसिस करा रहा हूँ कि हाँ भैया ये हमारा ऐसा आया था, ये वैसा आया था, ये सब सेकेंडरी बातें। पहले कुछ चीज़ें आइए डिस्कस करते हैं, ठीक है, उसके बाद ये सब फॉर्मेलिटी तो होती रहेंगी, ठीक है। देखो बेटा क्या होता है ना कि जैसे ही कोई स्टूडेंट, जैसे ही कोई बच्चा एग्जाम दे के आता है ना, तो उसको समझ में आ जाता है कि हाँ यार मेरा इसमें सिलेक्शन हुआ कि नहीं। तो याद रखिएगा कि जो बच्चा सिलेक्शन लेने वाला होता है, जो एग्जाम दे के बाहर निकल रहा होता है ना, उसको कहीं ना कहीं बैक ऑफ माइंड पता चल जाता है कि हाँ यार मेरा पेपर अच्छा गया है और इस बार मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद तो बाकी सब चलता रहता है कि हाँ ये एनालिसिस, इसका आंसर ये होगा, उसका आंसर ये होगा, उसका आंसर ये होगा। At the at the that site only, जहाँ पे एग्जाम देके निकलते हो आप लोग बाहर, उसी समय क्लिक कर जाता है कि हाँ भैया मेरा हो गया। तो वो चीज़ फीलिंग आप लोग को पता होगी, आप लोग एग्जाम देते आ रहे हो। लेकिन बात ये है बेटा कि अभी बहुत सारे एग्जाम्स कंप्लीट हुए हैं। अभी एनएचपीसी हो गया, उससे पहले UPPCL का एग्जाम कंप्लीट हुआ, उससे पहले वेस्ट बंगाल का हुआ, अलग अलग स्टेट से एग्जाम कंप्लीट हुए, उसके आंसर्स की आए, बहुत सारे बच्चों ने हमको आंसर्स की भेजे। तो एक जो होता है ना कि जो कुछ बच्चों का होता है कि यार कुछ मार्जिन से सिलेक्शन रुक जाता है, बहुत कम मार्जिन से सिलेक्शन रुक जाता है बेटा, तो उस समय काफी ज्यादा पेन होता है, उस समय काफी ज्यादा पेन होता है। Believe me, as a teacher मैं बोलूं तो मैं तो यही कहूंगा कि नहीं भैया आगे बढ़ो, ये सब इससे सबसे आगे बढ़ो, आगे निकलो, प्रैक्टिस करते रहो, आगे बढ़ते रहो। तो ये सब as a teacher point of view से अच्छा लगता है, लेकिन एज अ स्टूडेंट मैं सोचूं तो यार दुख तो होता है, दुख होता है यार जब उस छोटे से मार्जिन से आप रुक जाते हो, किसी में सिलेक्शन से आप रुक जाता है। बहुत सारे बच्चों ने आंसर की भेजा तो दिख रहा है यार कि एक छोटे से मार्जिन से बच्चा रुकने वाला है, तो फिर दुख होता है। तो एज ए स्टूडेंट मैं बोलूँ बेटा तो दुख होता है, तो आपको ध्यान ही रखना है कि यार ये दुख जो है उसको, उसको सह लो, उसको मतलब ये मतलब नेगलेक्ट मत करिए, रोने का मन कर रहा है रो लो, लेकिन ध्यान ही रखिए कि आप जितना जल्दी इस पेन से बाहर निकलोगे उतना जल्दी आप लोग आने वाले एग्जाम्स के लिए अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। तो ये ध्यान रखिएगा कि आपको पेन हो रहा होगा, आपको दुख हो रहा होगा अपने आंसर्स की देख के, तो उससे उस दुख को सह लो, रो लो, हंस लो, गा लो, जो भी करना करो, लेकिन उससे जितना जल्दी बाहर निकलोगे उतना जल्दी अच्छा होगा आपको आने वाले एग्जाम्स के लिए, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बेटा। ध्यान ही रखिएगा। देखिए दुख होता है, मैंने कहा ना फिर से बेटा कि जिस चीज़ के लिए आपको इतने दिन से तैयारी करते हुए आ रहे हो उसमें कुछ मार्जिन से रह जाना, ये दुख की बात होती है और ये प्रैक्टिकल बेटा, ठीक है। लेकिन ध्यान ही रखना है कि यार उसको लेके बैठे रहोगे तो फिर आगे आने वाले एग्जाम्स में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाओगे। तो आपको ध्यान रखना है कि उस चीज़ से बाहर जल्दी निकलना है, उस चीज़ से जितना जल्दी बाहर निकल पाओगे उतना आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। और दूसरी चीज़ बेटा एक बात और याद रखिएगा कि जो गलतियां आपने की है उससे कुछ सीखो, उसमें इंप्रूव करो। यह ना हो कि हाँ अगर तुम फिर से उसी रास्ते पे चलोगे तो बेटा फिर रिजल्ट दोबारा से वही आएगा। आपको ये ध्यान रखना है कि हाँ आपको गलतियां सीखना है, उसको इंप्रूव करना है और बेटा क्या करना है, खुद को अपडेट करना है। एक आपने कहावत सुनते, आप लोग सुनते हैं ना बेटा कि हाँ practice makes the man perfect. बेटा ये आधी अधूरी कहानी है। प्रैक्टिस बस आपको परमानेंट कर देती है जो चीज आप प्रैक्टिस कर रहे हो। अब आप प्रैक्टिस गलत चीज की कर रहे हो तो उसमें परमानेंट हो जाओगे, अब तुम प्रैक्टिस अच्छी चीज कर रहे हो तो उसमें परमानेंट हो जाओगे। तो प्रैक्टिस से आप परफेक्ट नहीं होते हो, प्रैक्टिस से आप परमानेंट हो जाते हो जिस चीज की आप प्रैक्टिस कर रहे हो। आपको ध्यान रखना है कि आपको प्रैक्टिस तो करनी है लेकिन उसको एक राइट डायरेक्शन में करनी है।
ठीक है। लेकिन ध्यान बस प्यार से मैं फिर से कह रहा हूँ बेटा कि किसी भी चीज़ को लेके आप लोग बैठिए मत, डिप्रेस मत रहिए, उससे बाहर निकलिए और एक राइट डायरेक्शन में प्रैक्टिस करिए, जब जाके आपका बेटा क्या हो जाएगा, सिलेक्शन हो जाएगा। और बहुत ही कम मार्जिन से बेटा बचे हुए आप लोग, इस समय मेहनत मत छोड़िएगा, इस समय क्विट मत करिएगा। फिर से रिक्वेस्ट है, अपनी प्रैक्टिस को थोड़ा सा समय दीजिए और अपने मेहनत से दोबारा आइए, इंप्रूवमेंट के साथ आइए बेटा। और चक दे क्लास आपके साथ हमेशा रहेगा, आपको गाइड करता रहेगा। No need to worry about anything, just keep focus, थोड़ा सा अपने ऊपर समय दीजिए और प्रैक्टिस करते रहिए बेटा। और एक राइट डायरेक्शन में प्रैक्टिस करने के लिए बहुत सारी चीज़ें मैं लाइन अप किया हुआ हूँ, आपको देखने को मिलेगी। Till then what you to do, simply थोड़ा सा अपने आप को इंट्रोवर्ट करो, खुद सोचो अपने बारे में और फिर से एक नया शुरुआत दो बेटा। No need to worry about anything, just keep smiling and take care of yourself. God is always with you all and Chak De classes is always with you all. ठीक है, thank you so much and take care of yourself. देखिए एक और फोन आ गया, बहुत सारे बच्चों का फोन आ रहा है, but don't worry, same thing, एक ही चीज बोलूंगा कि आपको बस ध्यान रखना है खुद पे और अपने आप को जल्दी से सब चीज़ें बाहर निकालो और अपनी पढ़ाई पे बेटा क्या करो, फिर से दोबारा स्टार्ट करो। ठीक है, thank you so much and take care of yourself.